जैसे एक फौजी की ज़िंदगी होती है ना, डेंजर लाइफ, मैंने कब क्या हो जाए कोई पता नहीं। ऐसे ही एक डिलीवरी बॉय की ज़िंदगी होती है कि कब क्या हो जाए। डिलीवरी में जो है आप हर एक कंपनी का कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर उठाए होंगे, मैंने किसी न किसी से ऑर्डर किए होंगे, जैसे swiggy हो गया, zomato हो गया, porter हो गया, wefast हो गया, अंकल डिलीवरी हो गया। अगर हम ड्राइवर की बात करें तो ola हो गया, uber हो गया, rapido हो गया, जिसमें bike चलती है, जिसमें सर्विस प्रोवाइड किया जाता है कस्टमर को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने की। तो अगर हम डिलीवरी की बॉय की लाइफ की बात करें तो ये काफ़ी डेंजर भरा लाइफ होता है। शायद आपको नहीं पता रहे, हाँ आपको सुविधा मिलती है, आप कम हर एक कंपनी में जो है कुछ ना कुछ ऑर्डर करके आप मंगाते रहते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि एक डिलीवरी बॉय की ज़िंदगी क्या होती है, कैसे मैंने क्यों हम एक फौजी से तुलना कर रहे हैं। अभी हमारे चैनल पे जो है गिवे चल रहा है और गिवे में पार्टिसिपेट करने के लिए जो है लिंक जो है आपको आई बटन पे या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जा कर के देख सकते हैं और आप गिवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखिए, कोई भी बंदा अगर फौजी में ज्वाइनिंग होता है तो अगर कहीं से लड़ाई छिड़ जाती है या जंग छिड़ जाता है तो उनके घर वाले आए दिन प्रार्थना करते रहते हैं कि हमारा जो बच्चा है वो सेफ रहे, सुरक्षित रहे। ओके, ऐसे ही एक डिलीवरी बॉय का अगर बंदा काम पे निकलता है ना तो उनके घर वाले जो है आए दिन प्रार्थना करते हैं कि हमारा बच्चा जो है शाम को सही सलामत घर वापस आए। अगर आप न्यूज़ देखते होंगे या सोशल मीडिया पे एक्टिव रहते होंगे तो आपको बहुत सारा ऐसा केस मिलता होगा कि अभी हम हाल में बात करते हैं, एक लक्ष्मी नगर में जो है बंदा जो है एक्सीडेंट हो गया, माने गाड़ी से टक्कर खा गया, ठीक है, वहीं पे बंदा ख़त्म हो गया। लक्ष्मी नगर में जो है, लक्ष्मी नगर नहीं, तिलक नगर में जो है रात में जो है सिगरेट के कारण, ओनली सिगरेट के कारण जो है मतलब बंदे को चाकू मार दिया गया, ठीक है, बंदा वहीं पे ख़त्म हो गया। हमारा जो है, मैं खुद गया था, आ, हमारा दोस्त का दोस्त था, उसका जो है पैर मैंने zomato में काम कर रहा था, तो उसका जो है पैर फ्रैक्चर हो गया, तो मैं हम हम सब जो है हॉस्पिटल गए थे रिसीव करने के लिए, मिलने के लिए गए थे। और उसके सात आठ दिन पहले ही एक और बंदे का जो है उसी एरिया में, मुखर्जी नगर एरिया में जो है एक्सीडेंट हुआ था। बंदा जो है स्कूटी पर से गिर गया, काफ़ी अच्छा चोट आया, लेकिन खुद से बाइक उठा करके हॉस्पिटल आया, लेकिन हॉस्पिटल पे जो है सही टाइम पे भर्ती नहीं हो पाया, जिसके कारण उनकी मौत हो गई। तो ऐसे बहुत केस होते हैं जो आपको देखने को नहीं मिलता है, जो आपको जो है सोशल मीडिया पे या यूट्यूब पे या फेसबुक पे देखने को नहीं मिलता, ठीक है। लेकिन ऐसी ज़िंदगी होती है एक डिलीवरी बॉय की, डेंजरस भरी, आए दिन खतरा होना ही है। क्योंकि देखिए अगर हम फौजी की बात करें तो महीना में या साल में या छः महीने में लड़ाई होती है, लेकिन एक अगर हम डिलीवरी बॉय की बात करें ना तो उनके ज़िंदगी में आए दिन लड़ाई होती है। बंदा सुबह काम पे निकला, ठीक है, ज़िंदगी बता रहा हूँ कि ज़िंदगी कैसी होती है। बंदा सुबह, अब आदमी डिलीवरी का काम जो है ना, डिलीवरी या ड्राइवर, ये सब जो है, ड्राइवर में जो है हम ola uber rapido को लेते हैं कि इसमें बाइक भी चलती है तो कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करने का मिलता है। तो इसमें क्यों डेंजर होती है, क्यों मैं एक फौजी से तुलना कर रहा हूँ, ठीक है। बंदा मॉर्निंग में काम पे निकल गया, ठीक है, काम पे निकल गया, बारह घंटा या हर एक कंपनी का जो है ola uber rapido porter ये सब में क्या होता है कि आपके इच्छा अनुसार आप लॉगिन और लॉग आउट माने ऑफ ड्यूटी ऑन ड्यूटी कर सकते हैं। लेकिन swiggy zomato ये सब जो है इसमें क्या होता है, एक शिफ्ट चलता है। शिफ्ट में जो है आपको लॉगिन रहना ही है। अगर बारिश आ रहा हो, तूफान आ रहा हो, ठंड हो ठंड हो, फिर भी आपके पास जो ऑर्डर आया है वो आपको पहुंचाना ही पड़ेगा, ठीक है। जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं ना लोगों के, तब वो आकर के डिलीवरी या ड्राइवर में काम करते हैं एज ए बाइक लेकर के, ठीक है। हम भी काम किए हैं, मुझे पता है जब सारे रास्ते बंद हो गए थे तब मैं आकर के इसमें काम किया था। हाँ, इनकम की बात करें तो इनकम खराब नहीं है, इनकम अच्छा, इनकम में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। खतरेबुल क्यों है? आप अगर कोई भी बंदा को आप जो सुबह शाम ऑफिस जाता है या आता है अपने कैब से या ola uber बुक करके कैब से, तो उनसे पूछिएगा कि सबसे खतरनाक बाइक कौन चलाता है, सीधे बोलेगा वही पिज़्ज़ा उज़्ज़ा जो डिलीवरी करता है ना, सबसे खतरनाक बाइक वही सब चलाता है, ठीक है। लेकिन बाइक खतरनाक वो चलाता नहीं, वो खुद से नहीं चलाता है। कंपनी इस आप अधिकतर कंपनी का देखते होंगे ना, वो क्या करते हैं कि फास्ट डिलीवरी, फास्ट डिलीवरी, अभी जेप्टो का आप प्रचार देख रहे होंगे कि दस मिनट में आपको डिलीवरी मिल जाएगा, ठीक है। दस मिनट में कैसे डिलीवरी मिलेगा बताता हूँ मैं। कंपनी ये ना बोलेगी आप फास्ट गाड़ी चलाओ, नहीं, आप बिल्कुल फास्ट गाड़ी नहीं चलाओ। जो लड़के होते हैं उनके ऊपर एक टारगेट दिया जाता है, आप अगर बीस राइड कंप्लीट कीजिएगा तो आपको जो है तीन सौ रुपया इंसेंटिव के तौर पे मिलेगा, ठीक है। आप अगर बारह राइड कीजिएगा तो आपको जो है डेढ़ सौ रुपया इंसेंटिव के तौर पे मिलेगा, ठीक है। एक चीज़ और होती है, जितना ज़्यादा आप जल्दी, जितना जल्दी आप अपने ऑर्डर को पहुंचाते हैं कस्टमर को, तो आपका रेटिंग कार्ड रेट माने रेटिंग आपका अच्छा रहेगा, तो आपके पास ज़्यादा ऑर्डर बजेगा।
और देखिए कोई बंदा काम पे निकला है, बारह घंटा तेरह घंटा काम कर रहा है, चाहे गर्मी हो खतरनाक, आपको पता है कि दिल्ली में कितनी खतरनाक गर्मी पड़ती है और भी स्टेट में भी खतरनाक गर्मी पड़ती है। ठंड में बाइक चलाना आम बात नहीं है, एक दो घंटा ठीक है, लेकिन बारह तेरह घंटा गाड़ी चलाना बच्चों का खेल नहीं है, कहीं ना कहीं से हवा घुस ही जाएगा। ओके, तो बंदा जो है इंसेंटिव की अगर हम बात करें, चलो इतना इंसेंट इतने राइड करिएगा तो आपको इतना इंसेंटिव मिलेगा, ठीक है। बंदा बारह घंटा काम करने गया, तेरह घंटा काम करने गया है, सारा काम छोड़ करके वो डिलीवरी में काम करने गया, तो उससे उसका घर चलता है। ओके, और घर चलता है तो उसे मेहनत करना है। एक दिन चलो ठीक है अठारह राइड मार दिए या बारह राइड मार दिए, हम बाईस राइड नहीं मार पाए, जिसमें हमारा तीन सौ या चार सौ इंसेंटिव है, नहीं मार पाए। दूसरे दिन में हम नहीं मार पाए, ठीक है। लेकिन आप हर एक टाइम जो है उसे नहीं छोड़ सकते हैं, आप उसके पीछे भागिएगा ही, क्योंकि आपको बाइक का जो पेमेंट, बाइक का जो खर्चा होता है, पेट्रोल का खर्चा होता है, बाइक की कंडीशन मतलब सर्विसिंग वर्विसिंग का जो खर्चा होता है, उसके लिए आपको बाईस ऑर्डर करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो कंपनी इस हिसाब से जो है लालच देती है जिससे आपको काम मतलब गाड़ी जो है आपकी स्पीड में चलेगी ही। अब जो डिलीवरी बॉय आता है वो देखिए, जो भी गाड़ी चलाने की एक होती है, जब बंदा शुरू बार बाइक सीखता है ना, स्टार्टअप करता है सीखने का, उस वक्त गाड़ी तेज चलाने की बहुत मन करता है, देश लेटर देश लेटर दिया जाए। लेकिन जैसे जैसे पुराना होता है ना, वो क्या होता है कि हाँ तीस पैंतीस चालीस हाँ ठीक है, पचास हाँ ठीक है, लेकिन सत्तर साठ जो है एनी टाइम वो नहीं चलाएगा। ओके, अब आ गई बात कि बारह घंटा रोड पे गाड़ी चलाना कब क्या हो जाए कोई पता नहीं, ठीक है। इसलिए जो है हम एक फौजी से तुलना करते हैं कि फौजी से ज़्यादा डेंजर होते हैं एक डिलीवरी बॉय की ज़िंदगी, जिसमें कब क्या हो जाए कोई पता नहीं है। आपको अगर एक फौजी का कुछ भी हुआ या गोली मार के हत्या हो गया, कुछ भी हो गया, चला न्यूज में आ जाता है, लेकिन डिलीवरी बॉय के लाइफ में क्या होता है ये न्यूज में शायद कभी कभी आता है, ऐसा नहीं आता है, समझ गया। अब आती है लाइफ कैसे होती है। बंदा सर्दी रहे गर्मी रहे, आपको जो है ऑर्डर मिलेगा ही। अब कंपनी एक चीज़ और कर दी है, क्या, जो ग्रोसरी का काम होता है या फूड पहुंचाने का काम होता है, चार बजे रात तक का, मतलब चार बजे मॉर्निंग तक का काम होता है। चलो दिन में आपको मतलब गाड़ी चलाने का खतरा होता है, बहुत सारे और भी खतरे हैं, लेकिन रात में एक और खतरा हो जाता है, क्या, कैसे लोग रात में मिलेंगे, रोड पे कैसे लोग मिलेंगे, जिसके यहाँ हम खाना पहुंचाने जाना है वो कैसे लोग हैं, दारू पी रखा है, क्या है, पैसे देगा नहीं देगा, तो ये सब सारे चीज़ ऐसे जिससे डिलीवरी बॉय एक गुजरता है। एक चीज़ और है, अगर आप गाड़ी चलाते हैं, आपसे अगर बाइकर हैं, आपके पास बाइक है, आप गाड़ी चलाते हैं, तो आप कहीं जाते हैं तो आपके आँख में जो है धूल कण जो है कभी-कभी घुस जाता है। आप एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए गए हैं, आपके आँख में कुछ ना कुछ घुस ही जाता है, कीड़ा हो गया या कोई धूल कण हो गया, घुस जाता है। उसी से आपके जब घर आइएगा ना तो आँख लाल लाल रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर डिलीवरी बॉय की बताऊँ मैं आपको, आए दिन किसी भी डिलीवरी बॉय को आप देख लीजिएगा, आपको आँख जो है ना लाल ही नज़र आएगा, ठीक है। अगर वो रात में आया है, वो तीन घंटा काम किया, दो घंटा काम किया, दो तीन घंटे के बाद ही आँख पूरा लाल हो जाता है पूरा, क्योंकि इतने सारे धूल कण जाते हैं ना कि अब आ गई हेलमेट की बात, हेलमेट क्यों लगाता भाई, शीशा लगा ले। आदमी को बार बार हेलमेट ऑर्डर आया, रेस्टोरेंट के पास गया, वहाँ से रेस्टोरेंट पर से खाना उठाया, फिर वहाँ पे हेलमेट को उतारना, सर्दी है चाहे सर्दी में आदमी हेलमेट लगा के रखेगा, ठीक है। लेकिन अगर हम गर्मी की बात करें, गर्मी या बारिश की बात करें तो कभी हर एक टाइम बारिश नहीं होती है, उस टाइम भी गर्मी रहती है, तो आदमी को हेलमेट उतारना पड़ता है, हाँ। तो उस फिर उसके बाद लगाएगा तो कभी-कभी शीशा ऊपर करना पड़ता है। उसके बाद रात में क्या होती है कि आपको सामने से फ्लैश मारता है तो शीशा को आपको ऊपर करना ही पड़ेगा। तो आए जो भी डिलीवरी बॉय है सबको आप देखिएगा ना कि आँख जो है ना लाल ही रहेगा, बिल्कुल लाल रहेगा, ठीक है। एक चीज़ और होती है, जो बंदा डेढ़ साल या दो साल कोई शादीशुदा भी काम करता है बंदा, और कोई जो है कुंवारा होता है वो भी काम करता है। अगर बंदे की शादी होना हो, क्यों नहीं बंदा गाड़ी जो है, इनकम जो है वो पूरे महीने का अगर पंद्रह सोलह हज़ार कमा रहा है, कोई बंदा ऑफिस में बैठ करके बारह हज़ार कमा, कम, कमा रहा है, तो उसकी रिस्पेक्ट ज़्यादा है। लेकिन एक डिलीवरी बॉय की जो रिस्पेक्ट है ना वो डाउन हो जाती है, ठीक है। अगर वो बंदा सोलह सत्रह हज़ार रुपये भी कमा रहा हो तो। अगर हम बंदे की अर्निंग की बात करें तो अर्निंग अच्छी होती है, ये नहीं कि अर्निंग ख़राब होती है, लेकिन बाइक का खर्चा कम नहीं होता है। अगर बंदा जो है महीने का जो है, महीने का डेली का अगर बारह सौ तेरह सौ रुपये हर एक डिलीवरी बॉय जो होता है, जो अच्छे से काम करते हैं, डेली का जो है बारह सौ तेरह सौ आराम से काम कर लेता है। चलो बारह सौ तेरह सौ डेली का काम हो तो हम हर एक दिन एक जैसा नहीं होता, तो हम पच्चीस हज़ार रुपये महीना का ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन अगर अब बंदा गाड़ी जो है रोड पे चला रहा है बारह तेरह घंटा, तो एक दिन जो है पेट्रोल का खर्चा कम से कम अभी के हिसाब से जो है तीन सौ या पौने तीन सौ जाता होगा, इतना पेट्रोल का खर्चा जाता है। क्योंकि दो सौ ढाई सौ या दो सौ ढाई सौ गाड़ी अगर प्रत्येक दिन बंदा चला रहा है तो हफ्ते में जो है गाड़ी को एक सर्विसिंग चाहिए। दूसरा ब्रेक शूज और क्लच जो होता है, ब्रेक शूज बहुत जल्दी ख़त्म होती है और आए दिन आपको पंचर कुछ ना कुछ गाड़ी में मिलते रहेगा।
ओके, तो हम महीने की खर्च, अगर हम सर्विसिंग की बात करें तो सर्विसिंग जो है हफ्ते में एक चाहिए, चलो हफ्ते में एक नहीं होता, महीना में कम से कम जो है तीन सर्विसिंग चाहिए। तो हम अगर हम पूरे बाइक की महीने की खर्चे की बात करें तो बारह से तेरह हज़ार रुपया महीने में बाइक का खर्चा जाता है। इन्हें डिलीवरी बॉय की इनकम अच्छी नहीं होती, इनकम अच्छी होती है, लेकिन इतना डेंजर होने के बाद जो है बाइक में खर्चे भी बारह तेरह हज़ार आते, तब जा कर के बंदा जो है पंद्रह या सोलह हज़ार रुपया महीना का कमा पाता। ऐसी होती है एक डिलीवरी बॉय की ज़िंदगी। तो अगर आप कोई भी कहीं भी आप ऑर्डर करते हैं, swiggy zomato ola uber book करते हैं, तो प्लीज़ आप उनसे रिस्पेक्ट से पेश आइए, क्योंकि जो ज़िंदगी से वो गुजर रहे हैं वो काफ़ी डेंजर लाइफ होती है। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।